Camera के Manual Mode में Shutter Speed का उतना ही importance है जितना आपकी car या बाइक के gearbox का होता है जितनी जादा आपको speed सही है उतना बड़ा आप gear लगाते हो जितना speed कम आप रखते हो उतना छोटा gear Similarly जब हम Manual Mode में photos लेते हैं Shutter Speed को use करके हम एक photo में motion को यहां तो freeze कर सकते हैं यहां slow down कर सकते हैं और सबसे बड़ा concern जो मैंने देखा है मुझे social media और YouTube पे भी आप मैंसे काफी लोगों है डाउट रहता है कि shutter speed को कैसे set किया जाए ताकि हम कुछ amazing और creative photos ले सके हैं अब यह बड़ी photo देखो जो मैंने recently Instagram पे डाली थी and to my surprise मैंने एक poll टाला अपनी story पे और काफी लोगों को लगा कि यह जो photo है one by thousandth of a second पे शूट की गई है जो एकदम गलत आंसर है correct answer क्या है वो मैं आगे बताऊंगा because shutter speed एक ऐसा tool है जिसको use करके आप कुछ इस तरह से slow motion भी capture कर सकते हो और इस तरह से action को freeze भी कर सकते हो अब सबसे पहले यह वली photo का example लेते हैं अब यहां पे आप देखोगे एकदम जो subject है जो human element है और कुछ birds है वो एकदम still है बट आपको ऊपर की तरफ कुछ birds देखेंगी जो motion में है अब इस तरह का अगर आप कुछ capture करना चाहरे हो आपको पहले mind में clear होना चाहिए कि जब आप manual mode यूस कर रहे हो तो आपको settings क्या रखनी है अब क्योंकि हम सिरफ shutter speed की बात कर रहे हैं तो मैंने क्या गरा मैं इस particular situation में मैंने सोचा कि मैं ऐसा कुछ capture करते हो जहाँ पर birds हो हलकी सी motion में आए ताकि जो बागी लोग क्लिक कर रहे हैं उससे unique मैं कुछ image निकाल सको यहाँ पर मैंने settings यहाँ करी सबसे पहले मैंने अपना ISO 100 डाला जब भी आप daytime में शूट करते हो ना maximum situation में try करो अपना ISO 100 रखो उसके बाद अब मैं manual mode में क्या करूंगा सबसे पहले shutter speed डालूंगा अब क्या कर सकते हो अब अपनी scene की तरफ camera रखो आपका जो exposure scale है जहां वो आपको center भी दिखा है आप वो aperture value यूज़ कर सकते हो इस image के case में मैंने F32 यूज़ करा था उसका reason हम कभी और discuss करेंगे जब हम aperture के बारे में बात करेंगे बट मुझे exposure लाना था 1 by 20th of a second के हिसाब से ता अब यहां पे तो motion freeze है मैंने slowdown नहीं करा अब यहां पे आपको अपना दिमाग लगाना पड़ेगा अब वो दिमाग मैंने कैसे लगाया मेरी जो shutter speed पहले 1 by 20th of a second थी मैंने जल्दी से 1 by 1000th of a second पे switch करा अब होगा क्या अगर आप manual mode पे हो बिना aperture rate ISO चेंज करेंगे अगर आ आपकी photo कैसी आईगी dark राइट तो इस situation में वही होगा बिना बाकी setting change करें आप अपनी photos नहीं ले सकते तो 1 by 20 से अगर मैं 1 by 1000 पे आया हूं तो एक बार हम देखे लिए कितने stop से हमारा exposure चेंज हुआ है 1 by 40 एक stop 1 by 80 160 then 320 640 और 1200 तो around 5-5 stops के आसपास हमने exposure को dark कर दिया अब व ISO भी हम बढ़ा सकते हैं बट अभी हमारा F32 पे था पहली situation में तो अब मैं क्या करूँगा अपना aperture value नीचे लाता जाओंगा इस situation में मैंने 5.6 यूज़ करा ताकि मैं एकदम same exposure ला सकूँ और मेरा action है वो freeze हो सके so I hope यहां तक आपको समझ आएगा कि manual mode का जो आपका तरीका है यूज़ करने का वो कैसे रहता है अगर आपकी priority shutter speed है तो आप पहले shutter speed चेंज करोगे उसके बाद exposure को सही रखते हुए अपना aperture या ISO balance कर सकते हो अब यह फोटो का example लेते हैं यह panning photography है मैंने इसका dedicated video बनाया था वो आप मेरे channel पर देख सकते हो अब अगीन यहाँ पे manual mode में आप कैसे shoot करोगे shutter speed सबसे पहले जीज़ आपको धियान रखते हैं क्यों यहाँ पे हमारा aperture का इतना main role नहीं है हमें background में motion दिखाना है subject को freeze करना है और subject को freeze या motion में करने का क्या तरीका है shutter speed तो आप क्या करोगे सबसे पहले दिन का time है ISO आप थोड़ा bright रख सकते हो बट मैंने आप इसो 400 यूज करा था क्योंकि यह शाम का time था उसके बाद मैंने अपनी shutter speed 1 by 50th of a second डाली अब यहाँ पे 1 by 50th क्यों मैंने ली पहनी का एक बहुत simple सा rule है जो मैं follow करता हूं यह कुछ ऐसा fix rule नहीं है यह ज डाल दी नेक्स्ट है आपका aperture वही चीज है आप एक cash shot लेके देख सकते हो यह exposure scale देख लो जहां आपको सेंटर पर दिख रहा है उतना अपरचर कर सकते हो अब नेक्स्ट इमेज पर जाने से पहले मैं आपको एक announcement देना चाहूंगा it's about my course जो मैं अपनी application पर लाउंच कर च discussion और in-depth में जाके live without solving हम पूरा करते हैं तो अगर आप इंट्रेस्टेट हो आप लिंक में description description में link है वह चेक कर सकते हो नेक्स्ट इमेज पर आते हैं कुछ इस तरह से अब यहां पर हम शर्ट स्पीट को कैसे detect करेंगे अगें आप देख रहे हो यहां पर आपका visualization बहुत काम आता है मैंने देखा यहां पर कुछ फ्रीज करना है तो हम शर्ट स्पीट को क्या करेंगे फास्ट तो मुझे यह क्लियर था कि मैं वन बाइट 2000 की शर्ट स्पीड लोंगा तो मैंने क्या करा अब नेक्स आता है अपरचर की बारी अब बाइट 2000 में मैं अपनी शर्ट स्पीड है वो बहुत फास्ट कर रहा हूं तो आपको अंदर जादा लाइड ले गया आने पड़ेगी तो इस situation में मुझे अब मान लेते हैं F2.8 का लिंस नहीं होता F4 का होता तो मैं अपने ISO को हलका सा बूस्ट कर सकता था 200 यहां 400 बट यहां पे मैं F2.8 पे गया वन बाइट 2000 का मैंने शर्ट स्पीड लिया और कुछ इस तरह से मैं अपने वाटर डॉपलेट को फ्रीज कर बाया बट एसी फोट नहीं करेंगे विकॉज डाट इस हाओ रिफ्लेक्शन वर्क्स और उस सब चीज में अभी हम नहीं जाएंगे क्योंकि है फोटोग्रफी के रिलेटेड वीडियो है विक आप इसे काफी लोग ऐसा ट्राय करते होगे कि हम लॉंग एक्स्पोजर रहे हैं अब यहां पर अग रात के टाइम आप ट्रायपॉट लेके चलो ट्रायपॉट पे जब आपका कैमरा इंदम स्टेडी रहता है तब आप ISO 100 यूज कर सकते हो अगर आप हैंडेल शूट कर रहे हो तब हमें थोड़ा ISO बढ़ाना पड़ता है अधरवाइस दो सेकिंड का शड़ स्पीड है यहां पे मुझे इतना जाधा लाइट अंदर आ रहा था कि मुझे थोड़ा सा लाइट को रिस्ट्रेक्ट करना पड़ रहा था जिस वज़ा से मैं F8 पे जाना पड़ रहा था मुझे तो यह कुछ एक्जाम्पल थे कुछ सिच्वेशन थे जो मुझे लगा कि आपको help करेंगे अगर इस तरह की आपको और वीडियो चाहिए इस वीडियो पर मैं टार्गेट रख रहा हूं रहा हूं अगर दाई अजार लाइक साथे हैं तो मैं सजमत जाऊंगा कि इस तरह का कंटेंट आपको अच्छा लगता है इंट्रेस्ट लाता है और आपको ऐसा सीखना चाहोग आपको बासुशचा हूं रूट जयो ए